हेलो माल देर स्टुडेंट्स वेलकम बेक मैं ओरिच चैनल तीवारी क्लासेज और नाव तुडेए विल डिसकास अबाउट अ क्लास एर्थ मैथ सब्सक्राइब करने वाले चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे जैसे कि आपको न्यू वीडियो का नॉटिफिकेशन मिलता रहा है तो आईए बच्चों क्वेशन नॉबर हम देखते हैं 12 और क्या गीविन आईए 11 तक हमने कर लिए थे थे एंडर रूट में गीविन है बच्चों स्कार रूट हमको फाइंड आउट करना है टू होल 1337 अपान 3844 सबसे पहले बच्चों इसको चेंज करना होगा आपको फ्र 288 अच्छ देखे 248 248 286 तो थीजर शीक्तिन टू थीजर शीक्टार वन सेवन प्लस में कितना 1337 अपान कितना अब था एट फोर फोर बच्चों एड करके बताए जरा उपर कितना आजाएगा बच्चों हेट सेवन फिफ्टिन का फाइब करें वन एट थ्री इलावन और वन ट्वेल हो जाएगा एट उट ट्री नाइन अट फ्री नाइन हो जाएगा अपन में कितना आपका थी एट फॉर पॉर अभी इन दोनों के हमको क्या करना बच्छो स्क्वेर रूट हमको फाइंड करना है तो square root find करने के लिए आप लोगों को पता है बच्चो सबसे पहले 9025 है पेर complete देखिएगा तो कितना लिखा आपका 90 लिखा हुआ है तो 99 कितना होता dear student 81 हो जाएगा और 9 को यहाँ पर add कर लिजे 99 कितना हो जाएगा 18 हो गया अब देखिए 1090 में से 18 गए बच्चो 81 चले जाए अब देखिए कौन सा नंबर आप लेंगे अगर यहाँ पर हम 5 लेते हैं और यहाँ पर 5 लिए 55 25 फाइब 40 और 242 और 5 बंजा 5 और 4 कितना हो गया 9 कितना आगे स्क्वार रूट बच्चो 95 तो आगे किसका ऊपर वाले नंबर का अब नीचे वाले का यह देखिए find कैसे करना है तो नीचे वाले का find करने के लिए नीचे वाला number लिख लेंगे ऐसे क्या लिखा है 384 बच्चो यह लिखा है 384 पेर कम्प्लीट करना है पेर हमेशा आपको पहली बता है कि हमेसा right side साब बनाएंगे left side अगर आप बनाते हैं तो आपका question गलत हो जाएगा 384 4 आ यह दिखे कितना आगया डबल फोर होगया six six कितना हो जाएगा है ट्वेल हो गया अब हमको कौन सा नमबर लेना पड़ेगा देखिए अगर हम तू लेते हैं तो तो टूजा 4, 2 टूजा 4, 2 अंजा 2 हो गया complete देखे कितना इजी था बच्चो, यहाँ तू लिखा, यहाँ टू टूजा 4, 2 टूजा 4, और 2 अंजा, देख कितना इजी था बच्चो, तो हमें तो square root find करना था बच्चो, देखे पेर हमारे complete हो गये, 95 उपर वाले का आ गया, कि बच्चो, यहाँ पर 3 आ जाएगा, और 369, यही है क्या option, यह बिल्कुल, option number B for Bangalore is the right answer, B for Bangalore is the right answer, बिल्कुल ऐसा, आप लोगों को अपनी notebook में question, 9025 पर कितना 95 और किसका बच्चा 3, 844 का कितना 62, question के लिए हो गया, question number 13 पर, और देखते question number 13 में, question number 13 बच्चों कह रहा है, decimal में question given आपको, क्या given 59.29 माइनस अडरूट 5.29 अपन अडरूट 59.29 प्लस अडरूट 5.29, यह question है, और किसके एकवले आपको यह बताना है, तो सबसे बहले हम question note कर लेंगे चलिए, सबसे पहरे लिखा है 59.29 माइनस 5.29 अपन 59.29 प्लस का sign लिखा है बच्चों, और 5.29 यह आपको question लिखा है, पहला काम क्या होगा हमको सबके इनके square root find करने होंगे, जैसे 59.29 और 5.29 इनके दोनों का हमको square root find करेंगे, चलिए, सबसे पहरा यह 59.29 का हम find करते हैं, चलिए देखे, pair complete, stressor complete, 7-7 जा 49, 8-8 जा 64 ज्यादा, तो 7-7 जा 49, प्लस में कितना आएगा, 7-9 में से 9 जागा, 0-5 में से 4 जा सर, 1 आ गया, point है यहाँ पर 7-7 कितना होगा, 14, point है यहाँ पर point note कर लेंगे, और बिल्कुल सेम एज 1229 हमने क्या कर लिया, note कर लिया बच्चों, यहाँ पर 7-7 कितना होगा, 14 होगा, सर्य आगर हम 7 लिखते हैं, यह से करके, तो 7-7 जा 49, 7-2 जा 14, और 7-4 जा 28 है, 28 और 4 होगा, 32 का 2, और 7-7 और 3 कितना होगा, 10, यह सर्, बिल्कुल सर्, आगया देखें, क्या तना आगया, 7.7 आगया आपका, second number क्या आपका 5.29 है, देखें कितना ही जे है, 5.29, pair complete देखें, 2-2 जा कितना होगा, 4, और प्लस में कितना डियर इस 24 आगया, सर्, 5 में सर्, 4 गया, 1, सर्, पॉइंट लगा दीजेगा, और 2-9 सर्, सेम नोट कर लिजेगा, सेम हमने क्या करा, नोट कर लिया, सर्, यहां गर हम 3 ले ले लेते हैं, और यहां सर्, 3-3 जा 9 हो जागा, सर्, 3-2 जा 4 हो गया, 3-4 जा 12, यह आगया सर्, value रख दीजे, बहुत सर्, 9.29 का सर्, 7.7 और प्लस में सर्, 2.3, 7, 7 में से 3 जाएगा, सर्, 4 हो जाएगा, 7 में से 2 जाएगा, सर्, 5 हो गया, 5.4 हो गया, नीचे है, यह सर्, 7, 3, 10 का, 0, 729 और 1, 10 सर्, यह सर्, यह आ गया, अब बच्छो, dear student, अब क्या करना, आप लोगों को डिवाइड करेंगे है, option आप लोग कर लेंगे, सायद मुझे लगता है, yes, D for, D for Denmark, 5.4 upon 10, सब को पता, जो डिवाइड करेंगे, तो decimal का आजाएगा, 1 डिजिट पहले, 0.44, 54, D for Denmark is the correct answer, option number D is the right answer, चलते हम question number 14 पर और देखते हैं, बच्छो, question number 14 में हमें क्या गिए, चलिए, question number 14 पर हम लोगा, यह है, question number 14, और ध्यान से समझना, question number 14 में क्या लिखा है, question number 14 बच्चों कह रहा है, 3600 जिले, 3,600 soldiers are asked to stand in different rows, every row has is as many soldiers as their rows, find the number of rows हमको, क्या करनी है, बच्चों, number of rows हमको find करनी है, soldier हमारे कितने बच्चों, 3600 हैं, तो लिख लिजे, सब नमबर आफ सोल्जर, number of rows की बात कर लेंगे, number of soldier, some number of soldier, standing in each row, standing in each rows, number of rows equals to 3600 बच्चों, कितने हैं टोटल, 3600 बच्चों, अगर हम number of soldiers, let करते हैं, let, the number of soldiers, number of soldiers, standing, standing rows and number of rows BX, standing rows, number of rows BX, कितने लेंट की बच्चों हमने, X लेंट कर ली, तो देखे, X into X equals to number of rows, number of soldiers, 3600, तो X square equals to 3600, अब ये तो आपको सबको पाता है, कि बच्चों, 3600 का जो square root होता है, वो सब 60 into 60 होता है, आप लोग प्राइम फैक्टराइशन ये नोट कर सकते हैं, तो X equals to answer कितना आगया, 60 आगया, कितना आगया, 60 आगया, पूछा क्या आगया था आप से, find the number of rows, find the number of rows, तो hence, number of rows equals to 60 answer, देखिए, यहां क्या लिखा, let the number of soldiers, standing rows, number of rows, देखिए, standing rows, standing number of rows, number of rows, यहां हटा दी जगा, डबा हो गया ना, number rows भी कितना हो गया, तो question number 14 आपका complete बाँ, चलते हैं, question number 15 कि रब हो देखते हैं, बच्चों क्या गिवी ना है, 15 पर ध्यान जे, question पर ध्यान देना है, इसक्वेर का एरिया गिवीन है, question number है बच्चों कितना आपका यह 15 आ जाओ, area of square गिवीन है हमको यह बच्चों, 6, 8, 8, 9 बच्चों, यह हमको गिवीन है, ठीक है, सबको पता है यार एरिया कितना होता है, side into side होता है, किसका वो भी square का बच्चों, 6, 8, 8, 9, हमको क्या करना ह है, side find out करनी है, तो side का square equals to 6, 8, 8, 9, ठीक है बच्चों, यही तो आएगा, आगे चलिए देखें, तो side का, क्या कर दीजे, square root लगाई है, 6, 8, 8, 9, सबको निकालने आते हैं, pair आप लोग find करेंगे, तो जब इसका आप निकालेंगे, तो देखें, यह आपका बन जाएगा, क 3 आ गई, side कितनी आ गई, 83 ही तो भुक में है, बिल्कुल सही है बच्चो, meter square में तो side कितनी आ गई, 83 meter आ गई, पर आप से side निप पूछी गई, आप से क्या पूछा गया, perimeter of square, क्या पूछा गया, perimeter of square, क्या होता, 4 into side, side कितनी है, 83, 4, 3, 2, 4, 3, 4, 3, 4, 4, 8, 32, और 1, 33 आ गया, meter answer, 3, 3, 2, meter आपका answer आ गया, question number 15 की बात की चलते है, question number 16 पर देखते हैं, 16 में क्या आगी ही ने, सभी बच्चे एक बार, read, read करेंगे, question number 16 को, तो क्या कहला, 16 में एक बार, ध्यान लेंगे, सभी बच्चे, मैं भी read कर रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ, a society collected, रुपे, 8836, each member, contributing as many rupees, as there, were members, find the number of members of the society, हमें क्या find करना है, number of members हमको find करने हैं, तो सबसे पहले, सबसे पहले लिख लिएगा, total money जो आपको giving है, total money collected, total money collected, रुपे 8836 रुपे 8836 आपने collected किये गए, अब हमको number of members let find करने, तो let, the number of members, number of members, be x, कितने हमने let करें बच्चो, x let करें हैं न, तो अब देखो, जब हमने x let करें, members जब let, हमने x किये, तो so money भी परते हैं, कितना दे रहा होगा, हर एक आदमी कितना दे रहा होगा, x रुपा दे रहा होगा, so money given by each member, each member, रुपा एक्स कितना, given by each member x बच्चो, हने, x दे रहा होगा, वो भी, each member equals to x बच्चो, अब देखिए, according to question चलते बच्चो यहाँ पर, यहाँ पर दो चीज़ा आपको ध्यान रखनी है, number of members, क्या बच्चो, number of members, into members, money given by one, money given by each, equals to total money, कितनी थी बच्चो, वो देखेंगे अभी ज़रा, total, money कितनी थी, 8836, बच्चो, कितनी है, 8836, बच्चो, members कितने थे, x, x, और यहाँ पर 8836, x square equals to 8836, square root लगाई है जड़ा, 8836, बच्चो, किसका square root होता है, आप लोग find करेंगे जड़ा, 8836, बच्चो, किसका होता है, 94 into 94, का आप लोग इसको find कर सकते हैं, तो x equals to कितना आगे, 94, तो hence the total member कितने होगे, बच्चो, क्योंकि members पूछे गए थे, तो hence, the number of members, number of members, is x, oh sorry, x नहीं 94, कितना आगे है, 94, बच्चो, तो यह बात कि हमने question number 16 की चलते हैं, question number 17 बच्चो, क्या आगे भी नहीं, तो बच्चो, अब हम आगे अपने question number 17 पर हो, देखते हैं, question number 17 में हमें क्या गी बीन है, सभी बच्चे एक बार read कर लेंगे, उसके बाद हम question number 17 की start करते हैं, चलिए, यह बार मैं read करके explain कर रहा हूं, आपको देखी धान से, in a basket, there are 1250, 1250 flowers, a man goes to worship and puts as many flowers as there are temples in the city, does the needs of eight basket of flowers, find the number of temples in the city, हमको number of temples बताने, कितने हैं बच्चे, सबसे पहली बार तो आप लोगों को number of flowers कितने given हैं, question number आपका यह 17 बच्चो, given number of baskets, number of flowers, baskets, number of flower in one basket, अच्छा, in one basket, कितने given हैं बच्चो, 1250, अपने परी बुक में सब रेंग्वेच में ध्यान रखना हैं ना, 1250 बच्चो, अब number of flower, अब दी, one basket में कितने flowers ते यह हो गाए, number of flowers, eight basket हैं ध्यान रखना, number of flowers in eight baskets, eight baskets, eight, one, two, five, multiply कर दीजिए जरा, eight, zero, zero, eight, five, जा, forty, eight, two, जा, 16 और four, यह हो जाएंगे, forty, 16 और four, twenty, eight, one, जा, eight, और two, ten thousand, कितने आगे बच्चो, ten thousand आपके flowers, so number of temples हमको find करने हैं, so number of temples, यही तो पूछा है, number of temples in the city, in 17 पर ध्यान देंगे, एक बाद जड़ा, लिखा है, find the number of temples in the city, in the city, सबसे पहले देखें, number of flowers कितने आगे, बच्चो, ten thousand आगे, हमसे पूछा है, कि number of city कितने हैं, तो simple सा एक अंडरूट लगाईए, ten thousand, अब ten thousand का square root सब को पता है, ten thousand का क्या है, सब को मालूम है क्या होता बच्चो, hundred into, hundred कितना answer आगे, hundred, number of city, number of temples in the city, तो कितने temples हो गए, hundred temples हो गए, बहुत easy question था बच्चो यह, और यह बात कि हमने question number 17 की, चलते अपने question number 18 पर हो देखते है, question number 18 में हमें क्या आगी होई है, note कर लीजेगा सभी बच्चे, और जुनोंने like नहीं किया, वीडियो को like कर दीजेगा, channel subscribe कर दीजेगा, साथ बेल आइकन प्रेश कर जीगा, ज़से कि आपको निवीडियो को नाटीपियन मिलता रहे, तो आएक question number 18 देखते हैं, क्या आगी होई है, चालिए, 18 में क्या आगी होई हमको, वो ब्रीड कर लेंगे, ध्यान दे सभी अच्छे, what should be subtracted from 6249 to get a perfect square number, कितना हम subtract करें कि हमारा perfect square number बन जाए, what is the perfect square number, also find its square root और उसका square root भी find करना है, देखे, क्यासा question आया, तो अगर आप को यहाद हो exercise में हमने किया था, पहले हम उसको square root find करते थे, remainder आता था उसको उसमें से minus करते थे, बिल्कुल same as हमको यही question करना है, number क्या given है वो ध्यान रखना सबसे पहले, 6249, pair complete, अब 62 आगे, 88 जा 64 है, सबको पता सर जादा हो गया, sir 77 जा किमना 49 ले लिजे, बिल्कुल लेंगे बच्चों हम ठीक है, और plus में sir 7 ले लिजे, sir 77 14 हो जाएगा, sir 12 में से 9 जाएगा, 9 और 3 12 होता है, sir और 5 में से 4 जाएगा, sir 1 आगया, sir pair पूरा complete note कर लिया हमने, clear होगी सभी को बात कितना आगया, हमारा 14 आगया, sir अगर हम यहाँ पर 9 ले लें, कितना ले लें 9, क्यूंकि 10 नहीं ले सकते हैं, 0 हो जाएगा, 9 9 जा 81 होता है, और 9 4 जा, sir 36 और 8, यह आपका 36 और 8 कितना हो जाएगा, भई, 36 और 8 हो गया, आपका 44 हो गया, 44 का 4 हो जाएगा, sir carry कितना बचा, 4 हो गया, 9 बन जा 9 हो गया, sir और 4, 9 4 13, sir यह आ गया, ठिक, sir 9 में से बन जाएगा, तो 8 आ गया, sir, यहां आप लोगों को plus का 9 लिखना ही होता है, तो 9 9 18, 4 1 5, और 1 का 1, यह 158, अब 8 हमारा क्या आ रहा है, बच्चो remainder आ रहा है, अब 8 को हम लोग क्या करेंगे, 8 को सब्ट्रेक्ट करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, 8 को हम को क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रेक्ट करना पड़ेगा, if we subtracted if we subtracted 8 in given number in given number then we get perfect square number 6, 2, 4, 9 minus 8 बच्चो कितना जाएगा 6, 2, 4, 1 आगया बच्चो कितना आगया 6, 2, 4, 1 आपका आगया अब 6, 2, 4, 1 का अगर हम square root की बच्चो पाफ करेंगे देखिए एक तो 8 answer आपका आगया ना number के आगया आपका 8 आगया ठीक 8 आगया अब 6, 2, 4, 1 का जब आप square root find करेंगे तो यहां देखिए 79 आएगा 6, 2, 4, 1 का कितना आएगा 7, 9 7, 9 that's your answer तो answer क्या आगया आपका एक तो 79 आगया बच्चो और क्या 8 आपका number आगया 8 subtract करेंगे तो हमारा number या आएगा इसका square root कितना आगया आपका आपका आएट और 79 चलते है question number 19 आएगा आपका आइटीन पर देखते है 19 में क्या आइटीन में कह रहा वाट शूड वाट लिष्क नमबर शुड वी एड़िक टू 594 तो मेंक दा समय परफेक्टी स्क्वार अब क्या दिखिए अभी हमने पेर कमप्लीट या केला बचा तो 2 2 या कितना आ जाएगा सर 4 आ गया सर यहाँ पर 2 प्लस कर दीज़े सर 2 और 2 सर 4 हो जाएगा 5 में से 4 गया सर 1 और 9 और 4 सर ऐसी नोट कर लीज़ेगा ठीक है ये बात तो किलियर हो गई सभी को अब क्या नंबर लेना पड़ेगा यहाँ सर 17 आ गया सर यहाँ पर प्लस 4 कर दीज़े तो 48 हो जाएगा सर 6 और 14 में से 6 जाएगा 8 यहां क्या बच्चा बच्चो 8 में से 7 गया 1 यानी 18 आ गया 18 आ गया अगर हमें तो परफेक्ट इसकार गेट करना है तो भी गेट टेक स्क्वार रूट स्क्वार रूट ऑफ 25 का स्क्वार बच्चो 25 का स्क्वार रूट सबको पता होगा सर कितना होता 625 होता आप सबको मालूम होना चाहिए आप सबको क्या है मालूम होना चाहिए डारेक्ट निकालना भी आपको आना चाहिए 25 का कितना होता है 625 होगा number of to be added देखिए इसके बाद यहां से नोट कर दीजे 690 625 में से आप सर 594 माइनस कर दीजे और जब माइनस करेंगे तो सर 5 में से 4 गया 1 और सर यहां आपका कितना जाएगा सर 62 में 59 के 31 तो आपका अंसर कितना अगया 31 तो इतना आगया 31 क्या आगया आपका अंसर आगया तो क्रेशन आपका कंप्लीट हुआ यह थी बात की हमने बच्चो कौन से क्रेशन की नाइन तो क्रेशन नमबर 20 में क्या कह रहा बच्चो वर्ट वुड बी एड़ेट टू सेवन नाइन वन टू मेक दा सम और पर फैक्टी स्कार बच्चो यह आपको क्रेशन गीवीन है सेम बिल्कुल सेम क्रेशन की में नमबर क्या गीवीन ता 7 9 12 यह पेर कंप्लीट हुआ चलिए आए देखे एट जा शिक्स्टी वन होता है 9 9 जा 81 हो गया तो 88 जा सिक्स्टी पूर और से प्लस का कितना आ गया एक आ जाता है और सब सेवंटी नैई नाइन में से फोर जाएगा सर 5 हो गया और सेवन वह शिक्या सर वन आ गा और और वन और टू सर ऐसे नौट कर लिजिएगा बताइए एनी प्रोब्लम नहीं है सर कोई माइनस करके बताइए बोलिए आचा 168 बड़े समझदार बच्चों रिमेंडर आ गया बच्चों कितना गया 168 सब्ट्रेक्ट की बात की गई है बहुत सिंपल सा क्वेश्चन लेंगे पिछले क्वेश्चन की लिख लेंगे आप सब 792 माइनस का 168 कितना आएगा बारह में से 12 में से 1520 यहाँ कैसे बन गया 7czenia सैवने यहाँ सैवन वर आ गया 7744 जैनी कि 1744 किसका स्कार्णा बच्चों यह नहीं कि ऐसे सेवन सेवन फोर फोर किसका स्क्वार रूट है बच्छो 88 का किसका हो गया 88 का स्क्वारूट कितना हो गया 88 आ गया इनका आए देखिए 89 का क्या हो जाएगा 89 का स्क्वारूट कितना होगा जरा बताइए 7921 सेवन नाइन हो गया नाओ आए देखिए 77921 माइनस 7912 कितना जाएगा बच्छो 7921 में से 7912 माइनस कर दीजिए जरा कितना आ गया सब 9 आ गया इतना आगे नाइन आपका क्या जाएगा बच्चों ध्यान दीजिए दुबारा से एक बार यह आपका रिमेंडर आया इसमेंस को माइनस का 7744 आ गया ठीक है तो 7744 किसका स्क्वारूट हो गया हमने एक नेक्स से नमबर ले 89 लिया 89 का स्क्वारूट कितना होगा 7921 सेवन ना इनसक्रा कितना आगे 9 आगया आँचा चैक कर लेंगे एक बार सभी बच्चे क्वैस्ट नमबर 20 था यह और 20 का क्वैस्ट नमबर आपका गीविन है यह ना इन राइट आट आपका कंप्लीट चलते है क्वैस्ट नमबर 21 पर देखते हैं बच्चों क्या गिवन आजाए फ अब इसका परफेक्ट इसको नमबर फाइंड करेंगा यह देखिए वांड टू फोर और यह पेर कंप्लीट करिए आप पेर क्या ओगया और चों कंप्लीट हो गया आए जड़ा सबसे पहले क्या लिखावा तैन लिखावा थी त्री जा सबको पता सर नाइन होता है प्लस नोट कर लिए जाएगा तो सब्सक्राइब यहां पर प्लस का वन लिख दीजेगा और यहां पर प्लस का वन लिख दीजेगा और सब्सक्राइब सब्सक्राइब ऑन यहां यहां सब्सक्राइब ज्लें बदें और सब्सक्राइब तो जाएगा यहां माइनस कर दीजेगा बचो माइनस करके बाद बताएं कितना रहा है यहां लिखने के जोड़त नहीं है लिख सकते हैं आपके उपर डीपेंड करता है हमसे तो पूछा गया था कि इसमें हम जो लीच्ट नमबर वाला करें इसमें कि 6 डिजित विचिज़ परफेक्ट इसका बच्चों यहां हमसे पूछा गया है लिख लेते हैं लोग लोग दा रिमेंडर रिमेंडर इस वन फॉर फॉर कितना रिमेंडर आ गया हमारा वन फॉर फॉर आ चुका बच्चों तो सीन्स सीन्स 316 का स्क्राइर जो है बच्चों यह कैसा होगा हमेंसा छोटा होगा इन कंपरिशन किस से बच्चों लीस्ट नमबर हमारा है ठीक है यह बात किस सोल्जर इन रो फॉर्म परफेक्ट स्क्राइर ही फाइंस देट इन दूइंग सो 60 सोल्जर आर लेफ आउट इस सॉल्जर समने परते चीस बताने सबसे पहले बच्चों जो तोल मंबबर ऑफ सॉल्जर से हैं और टो्टलró ओफ सॉल्जर समने इस से हैं है नमबर ओफ रिमेनिंग सॉल्जर्स यह इसने कुछ लेफ्ट की हैं सोल्जर्स बच्छों उनको हम लेफ्ट करेंगे यहां से देखें टोटल कितने दे भाईया 8341 और 60 सॉल्जर्स को हटा दो यहां से कितना आ जाएगा बच्छों माइनस करके जड़ा बताईएगा 8281 इनका परफेक्ट स्कार आप आराम से फाइंड कर देंगे ठीक है दाज नमबर ओफ रोज इक्वल्स टू 8281 तो इक्वल्स टू अंडरूट 8281 परफेक्ट स्कार फाइंड करें प्राइंट जल्दी से प्राइंट आएगा कितना आएगा करेंगे सब अच्छी जड़ा बताईए कि यस नाइंटीवन वोक्य कितना आ गया 91 इंटू 91 तो कितना आ गया इस्टूएं नमबर ओफ रोज कितनी आ गया आपकी 91 नमबर ओफ रोज इकवल्स तू 90 आंसर वच्छों यह आपका बच्छो क्या नमबर हो गया कौन सा 22 कंप्लीट वब आपका पूछा गया का फाइंड नमबर ऑफ सोल्जर्स इन इच रो नमबर ऑफ सोल्जर्स इन इच रो आप से पूछी गई ठीक है तो आप लोग यहां लेंग्वेज क्रेशिंग की तरब चलते हैं बच्छों क्वेशन नमबर हमारा 23 ओ देखते हैं यह क्या गी विन बच्छों और इंपोर्टेंट भी है देखिए बहुत अच्छा क्वेशन है अन्डरूट टैन प्लस अन्डरूट फिल लिखावा बच्छों 25 फिल लिखावा अन्डरूट बच्छों कितना है 108 फिल लिखावा है बच्छों 154 फिल लिखावा बच्छों 225 चलिए स्वाल कर जाए देखिए सबसे लास्ट वाले से स्टार्ट करेंगे सबसे पहले 10 को ऐसी लिखने आपक 25 आपको सेम लिखना है 108 आपको सेम लिखना है अब देखे 154, 225 किसका स्क्वेर रूट है सबको पता है कि सर यह तो 15 का होता है सामें यह सबको पता है अब आईए जरा, कितना हो जाएगा 10 25 108 सर इन दोनों को एड कर देंगे 169 आजाएगा, कितना आजाएगा 169 आगया सर अब 169 भी आपको सबको पता होगा सर यह तो आपको सबको पता भाईया 169 किसका होता है सर यह तो 13 का होता है हमें पता है 25, 108 और यह सर 13 का हो गया किसका हो गया, 13 का हो गया अब इनको एड कर दीजे जरा नमबर वाइज लेके चलना है ना 10 25 अब 8 और 3 11 होता है सर 112 होता है सर 1 हो गया और यहां पर 121 तो सर 11 का होता है अब सब्सक्राइब होता है सर 11 का होता है अब सार यह 36 हो गया सर कितना हो जाएगा अरूट 10 ऑअंडरूट 36 यह हम को पता है किस का होता है तो 6 ज़्ण होता है सर 6 जा है ऐसंद्स is बीदेट चाहिए करकी औरब करेंगे मैं उन्रंत्स पोड़र वीडियो को लाइक से अभूलेस से और लाइक से AREप चाहिए चलिए, तो 24 question में जो given है, चल्दी से note कर लेंगे, सबसे पहरे लिखा है, 1191.16, 1191.6, plus 70, 129.86, 129.96 है, क्या आया है, यहां पर 96, इनका आप लोग division method चाब square root अराम से find कर सकते हैं, ठीक है, आएए सबसे पहले देखते हैं, solve करिए आएए इसको जरा, सबसे पहला काम क्या होगा, इसका हम लोग find करेंगा, यह, तो 1191.16, same रहेगा, plus 17, इसका square root बच्चों ने पहले ही हमारी निकाला हुआ, बच्चों बोल दो एक बाद जरा कितना है, सब जल्दी से बोलेंगे, 11.4 आ गया, 798, इसको एड कर दीजे जरा, एड करके भी बता दीजे कितना आ रहा है भाई, एड करके बताईए, 1989.16, और इसका square root आप लोग find कर सकते हैं, कितना आएगा, 44.6 आपका क्या आएगा, यह हमने बाद की बच्चों पार 2 के लिए आपके बहुत सारे कमेंट्स आए, पार 2 अपलोड करना था, टाइम ना होने की बज़े से अपलोड लेट हो रहा है, इसके लिए, तो आप लोग अपना दिरे दिरे बार कम्पलीट करेंगे, इसके बाद आपकी लास्ट एक्साइज की बच्चे वो भी अपलोड कर दी जाएगी, तो एक बार दुबारा से, 15 अगस्त आ रहा है, इसके आप सभी को एक बार धेर सारी सुपकामनाई, जो भी बच्ची वीडियो से देख रहे हैं, हमारे फ्रेंड्स दोस्त, बच्चे जो भी हैं, बच्ची जो भी हैं, तीवारी प्लासिज आपके साथ सदय हो, तत पर अपने डियो जाना की वीडियो के साथ आप लोगों को साथ है अगर किसी तरह का आप सुझाओ देना चाहते हैं तो हम इमेल कर सकते हैं फेसबुक टेलिग्राम इंस्टाप आप फोलो कर सकते हैं कमेंश करके बताए वीडियो कैसे लगी है अपना ध्यान रखेंगे अपनी फैमली का ध्यान रखेंगे और कोरोना काल में अपने घर से बाहर ना निकले और जासे से स्कूल भी खुल रहे हैं तो अपना ध्यान रख